हेलो गाइस, आप सभी को PRITI का प्यार भरा नमस्कार। आज हम बेकार पड़े छोटे छोटे टुकड़ों का एकदम सही उपयोग करेंगे। तो मैंने ये जीन्स के, ओल्ड जीन्स के ये दो छोटे छोटे पीस ले लिए, जिसका मेजरमेंट है 5.5 इंच बाय 8.5 इंच। सेम मेजरमेंट के दो पीस है और अभी दोनों को इस तरह से सेम रखेंगे और ऊपर की साइड जो हमने 8.5 इंच है वहाँ से हमें 2 इंच पे ऐसे मार्क कर लेना है और फिर वहाँ से कर लेना है इसे कट। कट हो गया। अभी 5.5 इंच की दो जिप लेंगे और जिप को हम इधर अटैच करेंगे। तो जिप को उल्टा रखना है, यहाँ पे स्टिच कर लेना है, फिर दूसरे पार्ट में भी इसे स्टिच कर लेना है। दोनों दोनों पार्ट में स्टिच हो गया। अभी ऐसे रखेंगे और कर लेंगे यहाँ पे टॉप स्टिच। टॉप स्टिच भी हो गई और साथ में ये दूसरे पीस में भी मैंने जिप को अटैच कर लिया। अभी दोनों में रनर ऐड कर लेंगे। रनर ऐड हो गया। अभी यहाँ पे कॉर्नर पे हमें राउंड शेप दे देना है इस तरह से। तो पहले एक कॉर्नर पे मैं राउंड शेप दे के कट कर लूँगी, फिर इसी माप से इस तरह से रखूँगी और यही नाप का दूसरी साइज में राउंड कट कर लूँगी। फिर वापस एक बार फोल्ड करूँगी और दो कॉर्नर यहाँ पे कट कर लूँगी। फिर ये पीस हमें उठाना है और जो दूसरा पीस है उसके ऊपर सेम जिप सेम में आए, सेम पोजीशन में आए, इस तरह से रखना है और फिर चारों कॉर्नर कट कर लेना है। कट हो गया। अभी एक पीस को हम इसमें जोड़ लेंगे। सेम मेजरमेंट का अस्तर लेना है और चारों साइड सिलाई करके इसे जोड़ के रखना है। एक ही में पीस में ऐसा करना है। दूसरे पीस में हम दूसरा पीस अटैच करेंगे तो बाद में हम करेंगे। पहले एक ही पीस में इस तरह से अस्तर का टुकड़ा लेंगे और इसमें जॉइंट करके रख देंगे और एक्स्ट्रा है उसे कट कर लेंगे और फिर इसे बीच में से इस तरह से फोल्ड करेंगे और ऊपर और नीचे दोनों साइड सेंटर का मार्क कर लेंगे इस तरह से। ये देखिए, ये दोनों सेंटर का मार्क हो गया। अभी हमें इसे साइड में रखना है और ले लेना है जो दूसरा पीस है उसे उसे ऊपर की साइड से अंदर की साइड जाते हुए वन इंच पे इस तरह से मार्क कर लेना है। और फिर एक दूसरा कॉन्ट्रास्ट कलर का मैं पीस लूँगी। उससे पहले इसे इस तरह से फोल्ड करके दोनों में सेंटर का मार्क कर लेना है, ऊपर और नीचे दोनों सेंटर मार्क हो गए। अभी ये मैंने कॉन्ट्रास्ट और डिजाइनर पीस लिया है। आप चाहे तो सेम भी ले सकते हैं, सेम जीन्स का पीस भी ले सकते हैं। तो 4.5 इंच बाय 4.5 इंच का ये स्क्वायर पीस है और इसे बीच में से इस तरह से फोल्ड करेंगे और कॉर्नर पे राउंड शेप दे देंगे। दो कॉर्नर पे हमें इस तरह से राउंड शेप दे देना है। फिर यही नाप का अस्तर का टुकड़ा लेना है और तीन साइड यहाँ से लेके यहाँ तक हमें इसमें सिलाई कर लेनी है। यहाँ हम ओपन रखेंगे एक साइड, यहाँ से हम सीधा करेंगे और जो राउंड है वहाँ पे हम छोटे-छोटे नोचिस लगा लेंगे उल्ट सीधा करने से पहले।
और अभी जो ओपन है, यहाँ पे ये खुला है, वहाँ से हम इसे कर लेंगे इस तरह से सीधा। और फिर अच्छी तरह से इसके सब सिलाई बाहर निकाल लेनी है और फिर यहाँ से लेके यहाँ तक हम सिलाई कर लेंगे और इसे फिनिशिंग दे देंगे। तो और हो गया, फिर हम ये साइड में सेंटर का मार्क बाहर की तरफ़ करेंगे और जो राउंड शेप है वहाँ पे हम अंदर की साइड सेंटर का मार्क करेंगे। जो सेंटर का मार्क किया है वहाँ पे हम वन इंच पे मार्क करेंगे और एक इंच का ये मैंने वेलक्रो ले लिया है और चारों साइड सिलाई करके इसे इसमें अटैच कर लिया। अभी जो हमने ऊपर की साइड सेंटर का मार्क किया था उसे और इसे मैच करना है और यहाँ सिलाई कर लेनी है। सिलाई हो गई, अभी वापस इसको ऊपर करेंगे और पाव इंच जितनी सिलाई का मार्क करेंगे और उसके ऊपर सिलाई कर लेंगे। तो ये देखिए, ये सिलाई है ना, अंदर की साइड कवर हो जाएगी। ये कवर हो गई, अभी वेलक्रो को इस तरह से रखना है और यहाँ पे मार्क कर लेना है और उसके नीचे की साइड दूसरा जो वेलक्रो का पार्ट है वो हमें अटैच कर लेना है। ये देखिए, ये अटैच हो गया तो ये पार्ट अभी हमारा रेडी हो गया। अभी इसके नाप का अस्तर का पीस ले लेंगे और चारों तरफ़ सिलाई करके इसे जोड़ लेंगे। ये जोड़ के हो गया और एक्स्ट्रा था वो मैंने कट कर लिया। ये हो गया। अभी एक दूसरा प्रिंटेड पीस लिया है, मेज़रमेंट लिया है उसका मैंने थ्री बाय सिक्सटीन इंच और इसे भी मैंने क्विट किया है तीन बाय सोलह इंच का ये पीस है और इसमें हम बीच में सेंटर का मार्क निकालेंगे। तो बीच में से फोल्ड करेंगे और यहाँ पे कर लेंगे सेंटर का मार्क। दोनों साइड हमें सेंटर का मार्क कर लेना है। फिर हमें वो जीन्स वाला जो पार्ट है उसमें और इसका इस तरह से सेंटर मैच करना है। जीन्स वाला पार्ट सीधा रखना है, उसके ऊपर ये पीस उल्टा रखेंगे और सेंटर से 1.5 इंच पे मार्क करेंगे और दूसरी साइड तीन इंच पे, मतलब 1.5 इंच पे सिलाई लगानी है हमें दोनों साइड सेंटर के साइड में, तो हमें तीन इंच तक सिलाई लगानी है। अभी ऐसे ही दूसरे पार्ट में हम मार्क कर लेंगे तीन इंच तक, तो वन पॉइंट इंच हाफ होता है तो हाफ का सेंटर में मार्क करेंगे, मार्क के ऊपर रखेंगे और दोनों साइड मार्क कर लेंगे। फिर जो दूसरा पार्ट है वो ले लेंगे, उसे भी इसी तरह से यहाँ से लेके यहाँ तक स्टिच कर लेंगे। ये देखिए स्टिच हो गया तो ये कुछ इस तरह से दिखेगा। और फिर स्ट्रिप की जो एंड वाला पार्ट है वहाँ पे इस तरह से फोल्ड करेंगे और यहाँ पे सेंटर का मार्क कर लेंगे। सेंटर का मार्क हो गया। अभी यहाँ पे हम करेंगे स्ट्रिप अटैच। तो स्ट्रिप मैंने पहले से ही फोल्ड करके रख दिया है, डबल फोल्ड करके इसे रेडी किया है और इसका मेज़रमेंट लिया है मैंने forty one by five inch, क्योंकि मेरे पास कपड़ा ये बहुत कम था। अगर आपके पास ज़्यादा है तो आप इसे ज़्यादा भी ले सकते हैं, फोर्टी फाइव इंच तक लेंगे तो ये सही मेज़रमेंट रहेगा। मेरे पास कपड़ा कम था तो मैंने forty one point five inch लिया है। अभी जो सेंटर का हमने मार्क किया था उसके ऊपर स्ट्रिप को रखेंगे और स्टिच करके इसे इसमें जोड़ लेंगे। फिर मैंने जीन्स का एक ये टुकड़ा ले लिया, थ्री बाय टेन इंच इसका मेज़रमेंट है और इसे बीच में से हमें कट कर लेना है। कट करके यहाँ पे टेन इंच की जिप लेंगे, जिप को दोनों साइड अटैच करेंगे और फिर टॉप स्टिच भी कर लेंगे। ये देखिए, ये टॉप स्टिच भी हो गई और जिप भी अटैच हो गई और अभी रनर ऐड कर लेंगे। रनर ऐड हो जाए बाद में इसका भी हम सेंटर मार्क निकालेंगे तो बीच में से फोल्ड करेंगे और इस तरह से सेंटर का मार्क निकाल लेंगे। सेंटर का मार्क निकल गया। अभी इस पीस को यहाँ पे रखना है उल्टा और यहाँ पे दोनों साइड स्टिच करके इसमें जोड़ लेना है हमें। जोड़ के हो गए। अभी यहाँ पे मैं कवर कर लूँगी। तो मैंने नॉन when का ये एक टुकड़ा ले लिया है वन इंच का और इसे दोनों साइड इस तरह से कवर कर लूँगी। कवर हो जाएगा। बाद में जो जिप वाला पार्ट में सेंटर का मार्क किया था उसे और दूसरा पार्ट है उसमें सेंटर मैच करूँगी और पिन अप कर लूँगी। फिर हमने नीचे यहाँ पे तीन इंच का जो मार्क किया था वहाँ से सिलाई करना स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पे सेंटर मैच करेंगे और सिलाई करते जाएँगे तो सामने तक सिलाई करके इसको इसमें अटैच कर लेंगे। जो बेल्ट है उसको हमें बीच बीच में रख देना है इस तरह से और पूरे में सिलाई करके इसे जोड़ लेना है। ये देखिए जोड़ के हो गया। अभी वन इंच की स्ट्रिप ले ली और कवर करने के लिए और चारों साइड सिलाई करके मैं इसे कवर कर लूँगी। कवर हो गई। अभी सेम इसी तरह से जो ऊपर का पार्ट है उसे करना है, सेंटर मैच करना है और फिर चारों साइड सिलाई करके कवर कर लेना है। कवर भी हो गया और हमारा सिलाई भी हो गया। अभी जिप को ओपन करेंगे और यहाँ से कर लेंगे इसे सीधा। तो ये हमारा क्रॉस बॉडी सीलिंग बैग छोटा सा बन के रेडी है जो हमने वेस्ट कपड़े टुकड़ों से बनाया है। मैंने पहले ये फैब्रिक से एक बैग बनाया है, मैं इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देती हूँ, आप वहाँ से देख सकते हैं। वो भी बैग बहुत अच्छा है। और इसके जो बचे हुए टुकड़े थे उसमें से मैंने ये सीलिंग बैग बनाया है। तो कितना अच्छा और सुंदर ये सीलिंग बैग बन के रेडी हुआ है। ये देखिए, दो साइड दो पॉकेट है तो उसमें आप मोबाइल वगैरह अपना रख सकते हैं। दोनों साइड सेम मेजरमेंट के पॉकेट है तो आपका मोबाइल भी अंदर आसानी से आ जाएगा। और बीच के सॉरी बीच में जो पॉकेट है वो बड़ा है तो आप उसमें अपना कोई बड़ा सामान है वो अंदर लेके इसको कैरी करके यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, तो ये कितना अच्छा और बहुत ही प्यारा सा ये क्यूट सा हमारा क्रॉस बॉडी सीलिंग बैग बन के रेडी हुआ है। मैं फाइनल मेजरमेंट बता दूं आपको तो ऐसे चौड़ाई में फाइव इंच है और इसकी हाइट सेवन पॉइंट फाइव इंच है और साइड में टू पॉइंट फाइव इंच है और ऊपर का बेस और नीचे का बेस दोनों का मेजरमेंट है two point five inch by five inch.
आशा रखती हूँ कि आज का ये क्रॉसबॉडी स्लिंगबैग आपको पसंद आया होगा। पसंद आया है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। चलो मिलते हैं ऐसे ही कुछ नए वीडियो के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत, जय हिंद।